जननम के nutritional hacks series के आज की episode में बात करेंगे vitamin K की nutritionist मन प्रीथ हमें बताएंगी कुछ quick hacks जिनकी मदद से body में vitamin K की कमी पूरी कर सकते हैं तो इस channel को subscribe करें जिससे के हमारे सभी updates आप तख पहुँचते रहें हमारा आज का topic है vitamin K vitamin K fat soluble vitamins में से एक है इसका मुख्य काम है blood clotting blood clotting यानि खोन के ठक्के बढ़ना इसके इलावा blood में calcium का level कितना है इसका maintenance का charge भी vitamin K के पास है bone formation और साथी pro-thrombin या protein का formation भी vitamin K के हिस्से ही आता है recommendation के हिसाब से WHO 55 microgram vitamin K प्रतिदिन लेने की सला देता है जिसमें से आदे से जादा vitamin K हमारे शरीर के microflora यानि की bacteria ही बना देते हैं bacteria से बना vitamin K हमारे शरीर में अच्छे से absorb होता है और liver में जाके store हो जाता है delivery के वक्त होने वाले अत्य धिक खून के स्त्राव को रोकने का काम vitamin K करता है एक बाद का जरूर ध्यान रखें अगर आपको डॉक्टर ने warfarin या कोई ऐसी दवा खाने को कहा है जो blood को यानि खून को पतला करती है तो vitamin K डॉक्टर के सला से ही ले आईए अब जानते हैं vitamin K की कमी के कुछ सामाने से लक्षन जैसे जल्दी चोट लगना, जल्दी से छिल जाना, मसूडों और नाक से खून आना, पुराने घाव में से बार बार खून आना, खून का थक्का बनने में देरी आईए जानते हैं कौन से हैं वो food ingredients जो भरपूर है vitamin K से ब्रॉकली, फूल गोभी, पत्ता गोभी, मटर, हरी पत्तेदार सबजियां जैसे की पालक, तेल जैसे की कनोला तेल, सोयबीन का तेल और मच्छी और साथ में जिगर आईए देखें ऐसे कुछ क्विक हैक्स जो vitamin K की absorption में मदद करेंगे vitamin K level को बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी है आप पती दिन बनने वाले भोजन को अलग-अलग तेल में पकाएं जैसे अगर सुबह का भोजन बना है कनोला ओयल में तो शाम का बनाईए सोयबीन ओयल में इसके इलावा हफते में कम से कम एक बार हरी पत्तेदार सबजियां जरूर खाएं साथ ही इस बात का जरूर खयाल रखें कि आप अपनी आतों और पेट का विशेश रूप से खयाल रखें क्योंकि ये vitamin K की कमी पूरी करने में आपकी सबसे जादा मदद करेगा इसके लिए आप probiotic जैसे दही जरूर खाएं क्योंकि vitamin K की सबसे जादा कमी पूरी करने में मदद करेगा आपकी small intestine यानि आपके microflora जैसे ठीक रखने के लिए आप दही या fermented products खा सकते हैं अगर आप शाकाहरी हैं तो परिशान नहों इंडियन क्विजीन vitamin K के rich sources प्रदान करता है जैसे फूल गोबी, ब्रॉकली, मटर, पत्ता गोबी, पालक आईए देखें इस एपिसोड में हमने अब तक क्या सीखा बोन और प्रोटीन की बनावत vitamin K करता है 55 gram vitamin K की recommended dose है गट में micro bacteria भी vitamin K की production में helpful होते हैं ब्रॉकली, ठूल गोबी, पत्ता गोबी इत्यादी vitamin K के अच्छे sources हैं नीचे दिया गए comment box में अपनी pregnancy के experiences हमारे विवर्स के साथ जरूर शेर करें और इस विडियो को लाइक करें प्रेगनसी एक्सपर्ट से टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भोलें परस्नलाइस्ट प्रेगनसी केर के regular WhatsApp अपडेट्स के लिए 93942-93942 पर missed call दें और याद रखें की हर प्रेगनसी स्पेशल होती है और किसी भी रूटीन को स्टार्ट करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है नमस्कार